है गाइस, तो आज मैं आपके साथ डिस्कस करने वाला हूँ बैंकिंग सेक्टर का ये थ्री penny Stock, जिसमें अगर आप बाइंग करते हैं तो चांसेस काफ़ी अच्छी मिल सकती है। तो गाइस ये स्टॉक आपके लिए लॉन्ग टर्म के लिए काफ़ी अच्छी प्रॉफिट बनाकर दे सकती है। काफ़ी अच्छी स्टॉक्स है, आप इसे फोकस ज़रूर करें, वॉच लिस्ट में ऐड ज़रूर करें। चलिए मैं आपको कंफर्म कराता हूँ बिना देर के हुए कि ये कौन कौन से स्टॉक्स हैं। मैं आपको यहाँ पे फंडामेंटल नहीं बट इसके चार्ट एनालिसिस कंफर्म कराऊंगा कि क्या सिनारियो इसमें बन रहे हैं और आपको बाइंग के बाद टारगेट क्या मिल सकता है। तो गाइस ये काफ़ी अच्छी स्टॉक्स है, अपने बाइंग प्राइस पे ट्रेड करता हुआ देखने को मिल रहा है। अगर बात करें इन्वेस्टिंग के बाद प्रॉफिट की तो बड़े प्रॉफिट के चांसेस नज़र आ रहे हैं। चलिए बिना देर के हुए स्टार्ट करते हैं। तो गाइस अगर आप इसी तरह के वीडियोस हमेशा चाहते हैं तो आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना और बेल आइकन प्रेस करना बिल्कुल मत भूलिएगा, क्योंकि इस तरह के वीडियोस जो मैं आपके लिए रेगुलरली लेकर आते रहता हूं वो आपको सबसे पहले मिलते रहेंगे। तो चलिए बिना देर के हुए स्टार्ट करते हैं। तो गाइस आप देख सकते हैं बैंकिंग सेक्टर का जो ये फर्स्ट स्टॉक जो मैं आपके साथ डिस्कस करने वाला हूँ उसका नाम है बैंक ऑफ इंडिया, जो कि वन मंथ के कैंडल के साथ मैं आपके साथ इसका कंफर्मेशन कराने वाला हूँ। तो गाइस अभी जो आपको देखने को मिल रही है आप देख सकते हैं क्लियरली कि जिस प्राइस पे ये लगभग काफ़ी समय पहले यानी कि 2002 की अगर बात करें तो यहाँ पे ट्रेड कर रहा था, उसी के आसपास लगभग अभी ट्रेड करता हुआ और उससे निकलता हुआ स्टॉक देखने को मिल रहा है। तो गाइज यहाँ से जो है पोटेंशियल स्टॉक में फिर से नज़र आती हुई देखने को मिल रही है। तो गाइज अगर गिरावट की बात करें तो अभी तक इसमें जो गिरावट हुई है आप देख सकते हैं इसने जो है 590 यानी कि लगभग 600 का हाई क्रिएट किया और वहाँ से गिरावट के बाद आप देख सकते हैं गाइज इसमें जो गिरावट दिखी है आप देख सकते हैं 92% की जो है इसमें गिरावट स्टॉक में देखने को मिली है। और उसके बाद आप देख सकते हैं इतनी गिरावट के बाद यहाँ से जो है पोटेंशियल स्टॉक में नज़र आता देखने को मिल रहा है। गाइस एक चीज़ आप यहाँ पे फोकस करें तो आप देख सकते हैं 97 पे जो है स्टॉक ट्रेड कर रहा है और यहाँ पे फिर से ये चीज़ नज़र आ रही है कि यहाँ पे देख सकते हैं क्लियरली एक रेसिस्टेंस क्रिएट होता नजर आ रहा है छोटे समय के लिए, एक रेसिस्टेंस क्रिएट होता नजर आ रहा है हंड्रेड रुपीज़ पे। तो गाइज यहाँ पे हंड्रेड रुपीज़ पे रेसिस्टेंस के साथ आज आपको बीरिश कैंडल भी देखने को मिल रहा है, यानी कि मंथली कैंडल के साथ अभी आपको यहाँ पे बीरिश कैंडल देखने को मिल रहा है। तो आप यहाँ पे थोड़ा वेट कर सकते हैं, वॉच लिस्ट में ऐड करके आप इसे रखें। अगर यहाँ से इसको ब्रेक करता है आप लगभग वन वीक तक आप इसे वॉच करें और अगर आपको लगता है कि इस स्टॉक में इन्वेस्ट करना चाहिए तो चांसेस काफ़ी अच्छे नज़र आ रहे हैं। अगर ये हंड्रेड के ऊपर क्रॉस करता है तो एक बड़ी पोटेंशियल आपको देखने को मिल सकती है। गाइस आप देख सकते हैं हंड्रेड रुपये के इन्वेस्टमेंट पर लगभग टू हंड्रेड का एक टारगेट देखने को मिल रहा है, यानी कि सौ रुपये के इन्वेस्टमेंट पर आपको यहाँ पे दो सौ का रिटर्न्स देखने को मिल सकते हैं। गाइस ये 200 अगर इसको ब्रेक करता है तो 300 तक का भी रेसिस्टेंस देखने को मिल रहा है। तो गाइज आप देख सकते हैं इतनी बड़ी गिरावट हुई है तो आपको टू टू थ्री हंड्रेड या फोर हंड्रेड तक भी स्टॉक प्राइस जाने के चांसेस यहाँ पे पोटेंशियल देखने को मिल रहे हैं, क्योंकि एक बड़ी कंसोलिडेशन के बाद स्टॉक इधर से निकलने की पूरी कोशिश करता नजर आ रहा है। हंड्रेड की अगर क्रॉस करती है तो एक बड़ी पोटेंशियल स्टॉक में देखने को मिल सकता है। तो गाइज ये स्टॉक आपके लिए बेटर हो सकती है बैंकिंग सेक्टर में, उछाल के अनुसार ये नज़र आ रही है। चलिए नेक्स्ट स्टॉक की अगर आगे बढ़ते हैं तो गाइस अगर नेक्स्ट स्टॉक की बात करें तो नेक्स्ट स्टॉक का नाम है Central bank of India. Guys आप देख सकते हैं सेंट्रल बैंक ऑफ इंडिया, जो कि अगर इसकी लिस्टिंग की बात करें गाइस तो ये लिस्टिंग हुई थी लगभग, आप देख सकते हैं ये, ये हंड्रेड रुपीज़ के one thousand sorry guys hundred rupees के आसपास इसमें लिस्टिंग हुई थी और उसके बाद स्टॉक प्राइस थोड़ी ऊपर जाने के बाद वापस से बड़ी गिरावट देखी थी। और आप देखें तो इस गिरावट के पास में वापस ये ट्रेडिंग करता हुआ और इससे ऊपर निकलता हुआ स्टॉक देखने को मिल रहा है, यानी कि इससे गिरावट को वापस से सपोर्ट इसने जो है इतने समय के बाद, यानी कि लगभग 10 साल के बाद इसे सपोर्ट बनाया और वापस से सपोर्ट बनाने के बाद आप यहाँ पे फोकस करें गाइस तो वापस से सपोर्ट बनाने के बाद स्टॉक प्राइस इधर से निकला है। आप यहाँ पे फोकस करें तो फोर्टी रुपीज़ को यहाँ पे जो है इसने एक सपोर्ट बनाया था रेसिस्टेंस, इसको ब्रेक करके इसके ऊपर निकला और अभी जो है फिफ्टी रुपीज़ के पास में एक रेसिस्टेंस बनाता हुआ देखने को मिल रहा है और वन मंथ की जो है इसमें आपको बीरिश कैंडल नज़र आ रही है। तो गाइस अगर इसमें गिरावट की बात करें तो इसमें जो गिरावट हुई है आप देख सकते हैं इसने जो है 212 का हाई, 12 का हाई बनाया और इसमें जो गिरावट हुई है ये आप देख सकते हैं 92% की जो है स्टॉक में यहाँ पे भी आपको गिरावट देखने को मिल रही है, यानी कि इसमें भी है काफ़ी बड़ी करेक्शन स्टॉक में दिखी थी और उसके बाद अभी पोटेंशियल में स्टॉक देखने को मिल रहा है। तो गाइस अगर आप इन्वेस्टिंग करते हैं तो ये भी आप देख सकते हैं यहाँ पे ये फोर्टी रुपीज़ का स्टॉक, यानी कि अगर ये फिफ्टी रुपीज़ को क्रॉस करता है तो इस पर पोटेंशियल के चांसेस काफ़ी अच्छी बन सकते हैं क्योंकि यहाँ पे एक रेसिस्टेंस बना रहा है। तो इसको ब्रेक करके इसके ऊपर ट्रेड करता है तो गाइस आप देख सकते हैं लगभग वन हंड्रेड के आसपास में एक आपको यहाँ पे टारगेट देखने को मिल रहा है। आप यहाँ पे फोकस करेगा तो हंड्रेड रुपीज़ के आसपास में एक रेसिस्टेंस नज़र आ रहा है, यानी कि टारगेट नज़र आ रहा है। तो गाइस यहाँ पे देख सकते हैं पचास रुपये के इन्वेस्टमेंट पर आपको सौ रुपये की रिटर्न्स यहाँ भी देखने को मिल रही है। तो गाइस यहाँ पे दुगने रिटर्न्स नज़र आ रहे हैं, काफ़ी अच्छी आपको यहाँ पे प्रॉफिट नज़र आ सकती है। गाइस अगर बात करें इसको, अगर हंड्रेड रुपीज़ का जो एक रेसिस्टेंस यहाँ पे देखने को मिल रहा है, अगर ये रेसिस्टेंस ब्रेक करता है तो ये वापस से टू हंड्रेड तक के रेसिस्टेंस तक, यानी कि एक नई टारगेट तक, यानी कि अपने हाई प्राइस तक जा सकता है। तो गाइस इसमें एक बड़ी पोटेंशियल इस स्टॉक में भी देखने को मिल रही है। तो जैसा कि मैंने आपको स्टार्टिंग में बताया, ये काफ़ी अच्छी स्टॉक है, आप इसे वॉच लिस्ट में ऐड ज़रूर करें और इसे आप लगभग वन वीक तक आप वॉच ज़रूर करें। उसके बाद आप कंफर्म कर सकते हैं कि हाँ इससे हमें इस स्टॉक में इन्वेस्ट करना चाहिए या फिर नहीं। तो गाइस वन वीक के बाद आप प्लानिंग कर सकते हैं बाइंग के लिए। तो गाइस यहाँ पे मैं आपके साथ में जो है बाई सेल का रिकमेंडेशन नहीं कर रहा, बट मैं आपके लिए एक नॉलेज पर्पस के लिए और आपको एक प्रॉफिटेबल के लिए स्टॉक मैं आपके साथ डिस्कस कर रहा हूँ कि अगर आप इन्वेस्टिंग करने की सोच रहे हैं तो ये स्टॉक आपके लिए बेटर हो सकती है। चलिए नेक्स्ट स्टॉक की बात करें गाइस, तो ये तीसरा स्टॉक है पीएनबी, यानी कि पंजाब नेशनल बैंक, जो कि अगर बात करें गाइस तो इसमें भी मैं आपके साथ जो है वन मंथ का चार्ट डिस्कस कर रहा हूं, आप क्लियरली देख सकते हैं। अगर इसमें अगर बात करें हाई प्राइस की तो आप यहां पे देख सकते हैं लगभग 280 यानी कि 300 का इसने हाई क्रिएट किया और अभी की प्राइस की बात करें तो ये 73 पे ट्रेड कर रहा है। तो गाइस इसमें आप देखें तो जब ये मार्केट लिस्ट हुई थी उसके आसपास में ट्रेड करता हुआ स्टॉक वापस से अभी यानी कि लगभग 10 साल आप कह सकते हैं गाइस 2003 यानी कि 20 साल के बाद गाइस ये वापस से ट्रेड करता हुआ अपने प्राइस पे देखने को मिला, यानी कि स्टॉक में बड़ी पोटेंशियल के बाद जो है थोड़ी यहाँ पे देख सकते हैं इस तरह से पोटेंशियल दिखी और वापस से ट्रेड करता हुआ स्टॉक जो है अपने प्राइस पे ही नजर आ रहा है। अगर अभी की बात करें गाइस तो आप देख सकते हैं अपने प्राइस पे ट्रेडिंग और इतनी बड़ी कंसोलिडेशन, यानी कि लगभग देखें तो टू ईयर की कंसोलिडेशन स्टॉक में दिखी। आप फिर फोकस करें गाइस, टू ईयर की कंसोलिडेशन स्टॉक में दिखी और उसके बाद फिर से जो है यहाँ पे पोटेंशियल जो है फिर से बुलिश के बनते नजर आ रहे हैं। तो गाइस यहाँ पे एक जो पचास रुपये का आप यहाँ पे देखें तो फिफ्टी रुपीज़ का रेसिस्टेंस बन रहा था, इसको ब्रेक करके यहाँ पे लगभग टू मंथ से आपको यहाँ पे बुलिश कैंडल देखने को मिल रहे हैं। फिलहाल अगर अभी की बात करें गाइस तो आपको यहाँ पे बीरिश कैंडल देखना, देखने को मिल रहा है। अगर अगले मंथ में अगर ये बुलिश कैंडल के साथ सस्टेन कर जाता है और ये जो है फिर फिफ्टी सेवेंटी फाइव रुपीज़ के आसपास का एक जो रेसिस्टेंस क्रिएट हो रहा है, अगर इसको ब्रेक करके निकलता है तो बड़ी पोटेंशियल इस स्टॉक में देखने को मिल सकती है। गाइस अगर बात करें तो आप देख सकते हैं एक रेसिस्टेंस वापस से 200 पे देखने को मिल रहा है। तो गाइस आप समझ सकते हैं 75 रुपीज़ का स्टॉक इधर है और यहाँ पे 200 तक का एक रिटर्न्स के चांसेस यानी कि टारगेट देखने को मिल रहा है। तो गाइस यहाँ पे ये भी एक बड़े रिटर्न्स आपको यहाँ पे देखने को मिल सकता है। अगर रिटर्न्स की बात करें गाइस तो आप समझ सकते हैं, मैं आपको कंफर्म कराऊँ, अगर आप इधर से एट्टी रुपीज़ पे भी स्टॉक को बाई करते हैं तो लगभग आप 200 तक का अगर रिटर्न्स लेकर चलें तो यहाँ पे आप देख सकते हैं 146% का रिटर्न्स आपको स्टॉक में मिल सकता है। तो गाइस काफ़ी अच्छी पोटेंशियल स्टॉक में देखने को मिल रही है। अगर गिरावट की बात करें गाइस तो इस स्टॉक में जो गिरावट हुई है अभी तक, यानी कि 280 के हाई के बाद इस स्टॉक में गिरावट, जैसा कि मैंने अभी आपको बताया 90% की जो है इस स्टॉक में गिरावट हो चुकी है और वापस से ये जो है पॉजिटिव बनाता देखने को मिल रहा है, तो पोटेंशियल इस स्टॉक में देखने को मिल सकते हैं। तो आपको फोकस बना के रखना चाहिए, काफ़ी अच्छी चांसेस इसमें आपको बन सकते हैं। ये बैंकिंग सेक्टर के काफ़ी सस्ते स्टॉक्स हैं जिसमें कि आप इन्वेस्टिंग करने के बाद लॉन्ग टर्म में एक बड़ी प्रॉफिट बना सकते हैं। तो गाइस इसी तरह के स्टॉक्स मैं आपके साथ डेली डिस्कस करता हूँ, आप हमारे चैनल को विजिट करें, डेली अपडेट्स आपको इसी तरह से रेगुलरली मिलते रहेंगे। So thank you so much guys, आज के लिए इतना ही, मिलते हैं अगले वीडियो में। Thanks for watching.